Hello and welcome to the chemistry class. आज हम पढ़ते हैं reaction mechanisms organic chemistry paper में। रिएक्शन मैकेनिज्म के बारे में या अभिक्रियाओं की क्रियाविधि के बारे में हम इस पूरे जो सीरीज़ है उसमें जानकारी प्राप्त करेंगे, इस यूनिट में उसकी पढ़ाई करेंगे। और जो पहला टॉपिक आज हम देख रहे हैं वो है बॉन्ड क्लीवेज या बॉन्ड फिशन या बॉन्ड ब्रेकिंग। बंधों का टूटना, बंधों का फिशन होना या बंधों का क्लीवेज होना। तो इन अ केमिकल रिएक्शन, किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में the product molecule has a different arrangement of atoms than the arrangement of atoms in reactant. ये कहा जा, आ, कहा गया है कि किसी भी केमिकल रिएक्शन में जो प्रोडक्ट मॉलिक्यूल में, उत्पाद के मॉलिक्यूल में जो एटम्स की व्यवस्था होती है, अरेंजमेंट होती है, वह व्यवस्था रिएक्टेंट में जो एटम्स की व्यवस्था होती है उससे भिन्न होती है, उससे डिफरेंट होती है। This means that old bonds break and new bonds are made in a chemical reaction. इसका तात्पर्य ये है कि अरेंजमेंट अगर भिन्न भिन्न है रिएक्टेंट और प्रोडक्ट मॉलिक्यूल में, इसका तात्पर्य या इसका अर्थ ये है कि पुराने बंध टूटते हैं और नए बंध बनते हैं जब भी कोई केमिकल रिएक्शन होती है। तो चलिए आज हम जानते हैं कि बॉन्ड फिशन या बॉन्ड ब्रेकिंग कितने प्रकार के होते हैं। तो टाइप्स ऑफ बॉन्ड फिशन और टाइप्स ऑफ बॉन्ड क्लीवेज या बॉन्ड ब्रेकिंग। पहला टाइप है होमोलाइटिक क्लीवेज या होमोलाइटिक फिशन या होमोलाइटिक बॉन्ड ब्रेकिंग। जैसा कि नाम से ही पता पड़ रहा है, होमोलाइटिक यानी समान समान, यानी किसी भी बंध को बनाने वाले अगर दो एटम्स हैं और वो जो बंध होता है वह, वह दो इलेक्ट्रॉन के द्वारा बंधा बना हुआ होता है। तो अगर ये ए और बी के बीच में दो, दो एटम्स हैं ए और बी, उनके बीच में कोई बॉन्ड है तो वो दो इलेक्ट्रॉन्स के द्वारा बना हुआ है। अगर ये दोनों एटम्स अपने अपने हिस्से का इलेक्ट्रॉन लेकर अलग हो जाते हैं तो ऐसी स्थिति में ये बॉन्ड जो है वो टूट जाता है। इस बॉन्ड के टूटते ही दो स्पीशीज़ अलग-अलग बन जाते हैं और दोनों अपने अपने इलेक्ट्रॉन्स को, एक एक इलेक्ट्रॉन्स को बराबर, यानी बंध के इलेक्ट्रॉन्स को बराबर बराबर भाग में, बराबर बराबर हिस्से में अपने साथ ले जाते हैं और जिसके फलस्वरूप एक फ्री रेडिकल या मुक्त मूलक का निर्माण होता है। तो atoms take away their electrons from that bond. Homolytic fission में जो एटम्स हैं उस बंध को बनाने वाले एटम्स अपने हिस्से के इलेक्ट्रॉन्स को लेकर चले जाते हैं। Bonded pair electron pair is equally taken away by the atoms. जो बंधित इलेक्ट्रॉन युग्म है वो बराबर बराबर दोनों एटम्स के द्वारा ले लिया जा लिया जाता है, जिससे कि वो बंध टूट जाता है। एग्जाम्पल देखें यहाँ क्लोरीन मॉलिक्यूल का। देखिए क्लोरीन मॉलिक्यूल में Cl और Cl दो क्लोरो एटम्स हैं जो कि इस बंध से बंधे हुए हैं और इस बंध में दो इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो देखिए ये हाफ हेडेड एरो यानी हाफ हेडेड कर्व्ड एरो यानी अर्ध शीर्ष वक्र तीर के निशान के द्वारा ये एक एक इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट दिखाया गया है। यदि इस जो तीर के निशान में दोनों सिरे हों तो यानी वक्र तीर का निशान हो जिसमें दोनों सिर हों, उसका मतलब दो इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट या दो इलेक्ट्रॉन का विस्थापन। परंतु यदि एक ही सिर हो उस तीर के निशान में तो एक इलेक्ट्रॉन का विस्थापन इसको माना जाता है। यानी अर्ध अर्ध शीर्ष जो वक्र तीर है वो एक इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट को बताता है, दिखाता है। तो यहाँ एक एक इलेक्ट्रॉन ये दोनों क्लोरो एटम्स ले जा रहे हैं और ये जो बंधों का टूटना है इस प्रकार से होमोलाइटिक जो फिशन होता है वो ही वो लाइट या हीट के द्वारा होता है। एच न्यू यानी लाइट और ये डेल्टा का साइन यानी हीट इसके द्वारा होता है। तो हम देख सकते हैं कि दोनों जो एटम्स हैं क्लोरो वो एक एक इलेक्ट्रॉन लेके चले गए इस बंध का के और ये बंध टूट गया और फलस्वरूप हमें दो फ्री रेडिकल या मुक्त मूलक प्राप्त हुए। <clears throat> Free radicals are formed by homolytic fission. तो फ्री रेडिकल जो है वो होमोलाइटिक फिशन के द्वारा बनते हैं। It is brought about by heat और लाइट। जो होमोलाइटिक फिशन है वह हीट या लाइट के द्वारा उत्पन्न होता है। It leads to formation of free radical mechanism. तो यानी होमोलाइटिक फिशन के द्वारा जो क्रियाविधि होती है उस क्रियाविधि को फ्री रेडिकल मैकेनिज्म या मुक्त मूलक क्रियाविधि के नाम से जाना जाता है। आइए देखते हैं दूसरा क्लीवेज, दूसरे प्रकार का क्लीवेज या फिशन बॉन्ड का। तो यहाँ देखते हैं कि हेट्रोलाइटिक क्लीवेज या हेट्रोलाइटिक फिशन इसे कहा जाता है और इस फिशन में जो बंधित एटम्स हैं, जैसे मान लीजिए ए और बी, इन दोनों के बीच में दो इलेक्ट्रॉन्स का एक बॉन्ड अगर बनता है तो कोई एक बॉन्ड दोनों इलेक्ट्रॉन्स को लेके अलग हो जाता है और दूसरा जो एटम है वो बिना इलेक्ट्रॉन पेयर के अलग हो जाता है। यानी इस इलेक्ट्रॉन युग्म का जो कि दोनों एटम्स के बीच में है और ये दोनों, ये इलेक्ट्रॉन युग्म इन दोनों के बीच में बंध बना रहा है, तो इसका असमान वितरण या अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होता है। तो दोनों इलेक्ट्रॉन्स लेके एक एटम अलग हो जाएगा, बंध टूट जाएगा, जिसकी वजह से जो एक एटम के ऊपर माइनस चार्ज होगा और दूसरा एटम जो अलग हो जाएगा उसके ऊपर प्लस चार्ज आ जाएगा। तो यानी आयंस इस होमो इस हेट्रोलाइटिक फिशन के द्वारा आयंस का निर्माण होता है। तो इन this fission, इस प्रकार के फिशन में, इस प्रकार के बॉन्ड क्लीवेज में या बॉन्ड फिशन में या बॉन्ड ब्रेकिंग विधि में One of the bonded atom takes away both electrons of that bond. कोई उस एक एटम उस बंधित इलेक्ट्रॉन बंधित इलेक्ट्रॉन युग्म को अपने साथ ले जाता है, ये इस जगह कही हुई है बात। और cations and anions are formed in this fission, जैसा कि आपने अभी देखा कि कैटायन और एनायन इस फिशन के द्वारा, इस फिशन के द्वारा या इस क्लीवेज के द्वारा कैटायन और एनायन का निर्माण होता है। It leads to ionic mechanism. इस हेट्रोलाइटिक फिशन या हेट्रोलाइटिक क्लीवेज के द्वारा जो क्रियाविधि होती है उसे आयोनिक मैकेनिज्म या आयोनिक क्रियाविधि कही कहा जाता है। यहाँ एक एग्जाम्पल लिया हुआ है ये एल्काइल क्लोराइड का, और इसमें आप देख सकते हैं कि कार्बन क्योंकि इलेक्ट्रोपॉजिटिव है और क्लोरो इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इन दोनों के बीच के बंध के दोनों इलेक्ट्रॉन्स क्लोरीन एटम ले जा रहा है और इसीलिए ये वक्र तीर के निशान का जो शीर्ष है वो डबल हेड है, दोनों सिरे हैं, यानी दो इलेक्ट्रॉन्स का मूवमेंट है, जिसकी वजह से क्लोरो के ऊपर हो जाएगा माइनस चार्ज और कार्बन जो कि इलेक्ट्रॉन के बगैर छूट गया है यहाँ पर, उसके ऊपर आ जाएगा प्लस चार्ज। इस तरह से दो आयंस का निर्माण होता है। Heterolytic fission is of two types. Heterolytic fission आगे दो प्रकार के होते हैं, एक जिसमें कार्बन इलेक्ट्रोनेगेटिव कम होता है यानी विद्युत धनी होता है और दूसरे एटम की तुलना में इस वजह से कार्बन के ऊपर जो है वो प्लस चार्ज आ जाता है, क्योंकि जो विद्युत ऋणी या इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होता है वो बंध के दोनों इलेक्ट्रॉन्स को लेके अलग हो जाता है, जैसा कि आप इस एग्जाम्पल में देख रहे हैं। दूसरा जो हेट्रोलाइटिक फिशन है उसमें carbon is more electronegative than other atom bonded to it. इसमें जो कार्बन एटम होता है वह जिसके साथ वो बॉन्डेड होता है, बंधित होता है, उस एटम की तुलना में इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी विद्युत ऋणता ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से कार्बन जो है बंध के दोनों इलेक्ट्रॉन्स को अपने पास ले लेता है और इस तरह से कार्बन आयन मध्यवर्ती का निर्माण होता है। तो हम पढ़ रहे हैं हम पढ़ रहे हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, कार्बनिक रसायन में रिएक्शन मैकेनिज्म्स के बारे में कुछ बातें। आ, देखते हैं कि रिएजेंट्स किसे कहा जाता है। Reagents are chemical species which bring about reaction in organic molecule. किसी भी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल में कोई रिएक्शन करवाने के लिए जो केमिकल स्पीशीज़ होती है वो रिएजेंट कहलाती है। जो जिस ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल के ऊपर रिएक्शन हो रहा है उसे सबस्ट्रेट कहते हैं। यहाँ सबस्ट्रेट का एक और बढ़िया डेफिनेशन वो होता है कि किसी भी रिएक्शन के होने के बाद, देखिए ये एक सबस्ट्रेट है और इसमें एक पुराने बंध टूटे हैं और नए बंध बने हैं। पुराना बंध इसमें जो पाई बंध है वो टूट गया है और उसकी जगह सिग्मा बंध रह गया है। और आप देख सकते हैं जैसे सी एच टू है, यहाँ पर सी एच थ्री हो गया है वो, और ये जो सी एच है वो सी एच टू में परिवर्तित हो गया है। इसका मतलब है कि सी एच बंध नया बना है यहाँ पर भी और यहाँ पर भी।
तो जो नए बंध में जो एटम, जो नए बंध में जो मॉलिक्यूल कार्बन एटम प्रदान करता है, दोबारा सुन लीजिए, जो नया बंध बनता है उसमें जो जो मॉलिक्यूल कार्बन एटम प्रदान करता है उसे सबस्ट्रेट कहा जाता है। तो जो नया बंध यहाँ बना है वो सी एच बंध है, जो कि यहाँ और यहाँ बना है सी एच बंध, क्योंकि यहाँ सी एच टू था जो कि अब सी एच थ्री हो गया, यानी एक कार्बन हाइड्रोजन बंध यहाँ बना है। उसी तरह से यहाँ पे भी एक कार्बन हाइड्रोजन बंध बना है। तो जिस मॉलिक्यूल ने इस कार्बन हाइड्रोजन बंध के कार्बन को प्रदान किया, यानी ये, उसे सबस्ट्रेट कहा जाएगा, और जिसने हाइड्रोजन प्रदान किया या दूसरा एटम प्रदान किया उसे रिएजेंट कहा जाएगा। तो ये आप ध्यान रखिएगा, ये ये डेफिनेशन जो सबस्ट्रेट और रिएजेंट का। देखिए, रिएजेंट में भी और may not be consumed in a reaction. Reagent जो uh, है वो कई बार रिएक्शन uh, में पूरी तरह से यूज़ हो जाता है या कई बार पूरी तरह से यूज़ नहीं भी होता है। उसका एग्जाम्पल कैसे है वो देखिए। लेकिन but reactants are consumed in a reaction, लेकिन जो अभिकारक है या रिएक्टेंट्स हैं वो यूज़ हो जाते हैं। इसमें देखिए कि ये जो एग्जाम्पल है इसमें आ, इस वाले पर्टिकुलर एग्जाम एग्जाम्पल में देखिए ये सबस्ट्रेट है और ये यूज्ड अप यानी कंज्यूम हो गया है पूरा का पूरा। ये रिएजेंट है वो यूज़ अप हो गया है पूरा का पूरा, क्योंकि ये अब बचा ही नहीं, वो पूरे में इसमें परिवर्तित हो गया है। उसी प्रकार से ये जो हाइड्रोजन है वो बचा नहीं, वो इसमें परिवर्तित, इसमें जुड़ गया है। लेकिन एक और जो रिएजेंट है जैसे ये पैलेडियम, पैलेडियम जो कैटलिस्ट यहाँ पर यूज़ हुआ है इस रिएक्शन के अंदर, वो कंज्यूम नहीं हुआ है, यानी वो पूरा का पूरा ख़त्म नहीं हुआ है, वो इस अभिक्रिया के बाद बच जाता है। ये सिर्फ कैटलिस्ट की तरह कार्य करता है, लेकिन जो उत्पाद बनने के पश्चात आप इसको रिएक्शन मिक्सचर में इसको पा सकते हैं, ये यूज़ अप नहीं हुआ है। तो इस प्रकार के दो तरह के रिएजेंट्स होते हैं जो जो पूरी तरह से कंज्यूम हो जाएं और जो कंज्यूम ना हो। आइए देखते हैं टाइप्स ऑफ रिएजेंट्स कैसे होते हैं, किस प्रकार के रिएजेंट्स जो हैं वो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पाए जाते हैं। फर्स्ट is nucleophiles या न्यूक्लियो लुईस बेसेस। NUCLEOPHILES जो हैं वो इलेक्ट्रॉन रिच हैं और लुईस बेसेस भी इलेक्ट्रॉन रिच यानी इलेक्ट्रॉन धनी होते हैं। NUCLEOPHILES को एन यू माइनस के द्वारा रिप्रेजेंट या प्रदर्शित किया जाता है। ये इलेक्ट्रॉन रिच यानी इलेक्ट्रॉन धनी स्पीशीज़ होते हैं and are attracted towards electron deficient centres. और ये जो NUCLEOPHILES हैं इलेक्ट्रॉन न्यून जो केंद्र हैं उनकी ओर अट्रैक्ट या आकर्षित हो जाते हैं।
These have lone pair of electrons और नेगेटिव चार्ज और पाई इलेक्ट्रॉन्स। ये जो रिएजेंट्स हैं न्यूक्लियोफाइल्स और लुईस बेसिस, ये जो हैं इनके ऊपर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स यानी अबंधित इलेक्ट्रॉन युग्म होता है इनके ऊपर, या नेगेटिव चार्ज होता है, या फिर इनके ऊपर पाई इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। These are Lewis bases, ये लुईस क्षार की तरह होते हैं क्योंकि इनके ऊपर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं और ये इलेक्ट्रॉन दाता होते हैं, इलेक्ट्रॉन धनी होते हैं। These may be neutral और नेगेटिव चार्ज स्पीशीज़। न्यूक्लियोफाइल ज़रूरी नहीं है कि उनके ऊपर नेगेटिव चार्ज हो, वो न्यूट्रल भी हो सकते हैं। आपको एग्जामिनेशंस में कई बार बहुत सारे रिएजेंट्स दे देते हैं और उसमें से कहने कहते हैं कि आप इनमें से न्यूक्लियोफाइल चुनिए या फिर आप इसमें से इलेक्ट्रोफाइल चुनिए या इनमें से लुईस बेसिस चुनिए। इस तरह से एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आता है। तो यहाँ पर ये जो एग्जांपल्स दिए हुए हैं न्यूट्रल न्यूक्लियोफाइल और लुईस बेसिस, न्यूट्रल न्यूक्लियोफाइल और इस तरह से जो इलेक्ट्रिकली चार्ज जो न्यूक्लियोफाइल हैं, न्यूट्रल इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल, जैसे प्लस और प्लस और माइनस चार्ज दोनों है लेकिन दोनों बराबर मात्रा में है, तो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल न्यूक्लियोफाइल हैं। इस प्रकार से नेगेटिवली चार्ज न्यूक्लियोफाइल्स हैं और पाई इलेक्ट्रॉन कंटेनिंग न्यूक्लियोफाइल्स हैं। तो ये सारे जो न्यूक्लियोफाइल के एग्जाम्पल्स हैं आप ध्यान रख सकते हैं, याद रखिएगा ताकि आपको एग्जामिनेशन में इनको चुनने में या उदाहरण के रूप में इनको पेश करने में कोई दिक्कत ना आए। देखिए यहाँ पर जो लुईस एसिड्स या न्यूट्रल न्यूक्लियोफाइल्स है उसमें ऑक्सीजन के ऊपर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है या ऑक्सीजन कंटेनिंग जो ईथर है, एमोनिया है, वाटर है, ये सारे अल्कोहल्स हैं, एमीन्स हैं। तो ये सारे एग्जाम्पल्स आप ध्यान में रखिएगा। न्यूट्रल न्यूक्लियोफाइल में देखिए एल्कीन्स जो हैं वो न्यूट्रल न्यूक्लियोफाइल में माने जाते हैं। उसी तरह से पाई इलेक्ट्रॉन कंटेनिंग जो न्यूक्लियोफाइल अगर कहा जाए तो इसमें एल्कीन्स को आप या एल्काइंस को, ये एरोमेटिक सिस्टम इत्यादि को दिखा सकते हैं। नेगेटिवली चार्ज अगर न्यूक्लियोफाइल्स हैं तो हाइड्राइड आयन या फ्लोराइड या हेलोजन के आयंस या हाइड्रोक्साइड आयंस, इस तरह से बहुत सारे ये जितने आयंस हैं नेगेटिव आयंस, उनको न्यूक्लियोफाइल के रूप में आप पेश कर सकते हैं या एग्जाम्पलीफाई कर सकते हैं, उदाहरण दे सकते हैं। दूसरे प्रकार के जो रिएजेंट्स हैं वो ELECTROPHILES या लुईस एसिड्स उनको कहा जाता है, लुईस अम्ल कहा जाता है या इलेक्ट्रोफाइल जिनको की ई प्लस के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। ELECTROPHILES जैसा कि नाम ही बताते हैं कि ELECTROPHILES इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज़ होते हैं और ये जो है these are attracted towards electron rich centres और नेगेटिव चार्ज। ये जो ELECTROPHILES हैं वो इलेक्ट्रॉन न्यून केंद्र की ओर इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज होते हैं और ये इलेक्ट्रॉन जहाँ धनी है, इलेक्ट्रॉन अधिक है, उसकी ओर ये या नेगेटिव चार्ज की ओर ये आकर्षित हो जाते हैं क्योंकि ये खुद इलेक्ट्रॉन न्यून स्पीशीज़ हैं या इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज़ हैं।
ELECTROPHILES में भी पॉजिटिवली चार्ज और न्यूट्रल ELECTROPHILES पॉजिटिव चार्ज वाले भी हो सकते हैं या प्लस चार्ज वाले भी हो सकते हैं या ज़ीरो चार्ज या इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल अनावेशित भी हो सकते हैं। ELECTROPHILES जो हैं वो लुईस बेस, लुईस एसिड होते हैं which have partially filled valence shell. उनका जो बाह्यतम कक्षक है वो आंशिक रूप से भरा हुआ होता है। इस प्रकार के लुईस एसिड्स होते हैं जो कि इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट या इलेक्ट्रॉन न्यून हैं। पॉजिटिव चार्ज्ड इलेक्ट्रोफाइल के ये एग्जाम्पल्स हैं, देखिए जैसे कार्बोनियम आयन, हेलोनियम आयन या हाइड्रोजन आयन, इस तरह से कार्बोनियम आयन, नाइट्रोनियम आयन इत्यादि ये सारे एग्जाम्पल्स हैं जो कि आप याद रखिएगा एग्जाम्स के लिए। इसी तरह से न्यूट्रल न्यूक्लियोफाइल, न्यूट्रल ELECTROPHILES भी होते हैं, जैसे कि लुईस एसिड कैटलिस्ट वगैरह ये जितने सारे हैं वो, या फ्री रेडिकल्स हैं, इस तरह से कार्बीन्स हैं जो कि इलेक्ट्रोफाइल हैं क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट या इलेक्ट्रॉन न्यून स्पीशीज़ हैं। मुझे उम्मीद है जो आज का इंट्रोडक्टरी या इंट्रोडक्शन हमने रिएक्शन मैकेनिज्म का किया है इस स्पीशी इस वीडियो के द्वारा, वो आपको समझ में आया होगा। नोट्स बनाते रहिए क्योंकि इस तरह से जो कोविड का सेशन है ये इस सेशन में शायद ही हम क्लास में आमने सामने बैठकर पढ़ाई कर सकें। फिर भी अगर आपको कोई इसमें कंफ्यूजन रहता है तो आप मुझे व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you for being with me.